arpaa radio dot com की प्रस्तुति, इतिहास का अभ्यास। वाचक स्वर, अनुज श्रीवास्तव।
मध्यकालीन छत्तीसगढ़ सामाजिक सांस्कृतिक विकास। मध्यकालीन छत्तीसगढ़ सामाजिक सांस्कृतिक विकास के पूर्व छत्तीसगढ़ नामकरण के संदर्भ में वर्णन किया जा रहा है। छत्तीसगढ़ के बारे में विद्वानों में मतभेद है। हीरालाल ने लिखा है कि छत्तीसगढ़ चेदिसगढ़ का उपभ्रंश रूप है। लाल प्रद्युमन सिंह का मत है कि छत्तीसगढ़ में छत्तीस राजा राज्य करते थे। प्रत्येक राजा का एक एक गढ़ था। इस तरह यहाँ छत्तीसगढ़ थे। इस कारण इसका नाम छत्तीसगढ़ पड़ा है। छत्तीसगढ़ परिचय तथा सीमाएँ। छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश के दक्षिण पूर्व भाग में स्थित है। ये राज्य 1 नवंबर सन 2000 में अपने अस्तित्व में आया। इस राज्य का कुल क्षेत्रफल एक लाख पैंतीस हजार एक सौ इक्यानवे वर्ग मीटर है। इस राज्य में कुल 27 जिले हैं। पहला रायपुर, दूसरा बिलासपुर, तीसरा धमतरी, चौथा महासमुंद, पांचवा दुर्ग, छठवां राजनांदगांव, सातवां कवर्धा, आठवां रायगढ़, नौवां बस्तर, दसवां सरगुजा, ग्यारहवां कोरबा, बारहवां जांजगीर, तेरहवां जशपुर, चौदहवां कांकेर, पंद्रहवां कोरिया, सोलहवां दंतेवाड़ा, सत्रहवां बीजापुर, अठारहवां नारायणपुर, उन्नीसवां बलौदा, बीसवां बेमेतरा, इक्कीसवां गरियाबंद, बाईसवां बलौदा बाजार भाटापारा, तेईसवां कोंडागांव, चौबीसवां सुकमा, पच्चीसवां मुंगेली, छब्बीसवां सूरजपुर और सत्ताईसवां बलरामपुर। सीमाएँ। इस राज्य के दक्षिण में आंध्र प्रदेश, पूर्व एवं उत्तर पश्चिम में मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, पश्चिम में महाराष्ट्र और उत्तर पूर्व में उड़ीसा तथा झारखंड स्थित हैं। प्रमुख नदियाँ। छत्तीसगढ़ की प्रमुख नदियाँ महानदी, खारून, अरपा, पैरी, हसदो और शिवनाथ हैं। छत्तीसगढ़ की जातियाँ। मध्यकालीन छत्तीसगढ़ में अनेक जातियाँ, जनजातियाँ एवं कई वर्गों के लोग निवास करते थे, जैसे ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैष्णव, अहीर, सुनार, कुर्मी, गोंड, बैगा, राउत, सतनामी आदि। यहाँ के लोग रूढ़िवादी, सीधे, सरल एवं ईमानदार होते थे। जनजीवन में कुछ अंधविश्वासों ने भी जगह बना ली थी। छत्तीसगढ़ का प्रमुख व्यवसाय कृषि है। यहाँ के लोग अपनी मूलभूत आवश्यकता की पूर्ति कृषि के माध्यम से कर लेते हैं। यहाँ की प्रमुख फ़सल आज भी धान है और मुख्य भोजन चावल है। मध्यकाल में छत्तीसगढ़ की स्त्रियाँ साड़ी पहनती थीं। आमतौर पर पहनने और ओढ़ने में सूती कपड़े का प्रयोग होता था। पुरुष बंडी या सलूखा पहनते थे। संपन्न लोग कोसा कपड़े का भी उपयोग करते थे। छत्तीसगढ़ के सामान्य परिवारों के मकानों में बरामदा और आँगन होता था। मकान के पास ही जानवरों को बांधने के लिए बाड़ा बनाया जाता था। इस क्षेत्र में लोग धार्मिक आस्था वाले व शक्ति के उपासक थे। वे रोग मुक्ति के लिए देव मंदिरों में पूजा करते थे तथा मदिरा, पशु बलि आदि की भेंट चढ़ाते थे। ग्राम देवताओं में प्रमुख ठाकुर देव, चिथड़ा देव, शीतला माई, जोगिया बाबा आदि थे। प्रसिद्ध तीर्थ स्थलों में सिरपुर, आरंग, दंतेवाड़ा, रतनपुर, शिवरीनारायण, खल्लारी, डोंगरगढ़, राजिम आदि प्रमुख हैं। समस्त स्थानों में आज भी मेले उत्सव आदि का आयोजन होता है। शक्ति की उपासना के विविध स्वरूप जवारा, नवरात्र, भोजली आदि में दिखाई देते हैं। आदिवासी बाहुल्य क्षेत्र में जीवन साथी चुनने की स्वतंत्रता भी प्रचलित थी, जिसे घोटुल संस्कृति कहते थे। जनजाति में बहुविवाह, विधवा विवाह, ये सब परंपराएँ आज भी प्रचलित हैं। लोक संस्कृति। छत्तीसगढ़ की लोक संस्कृति हमेशा से संपन्न रही है। यहाँ विभिन्न अवसरों पर सुआ नृत्य, कर्मा, नाचा, मड़ई, रास, पंथी आदि नृत्य किए जाते थे। धार्मिक नृत्यों में जवारा, माता सेवा के नृत्य प्रसिद्ध रहे। तदयुगीन लोकगीत का बड़ा भंडार आज भी जातियों के पास सुरक्षित है, जो यहाँ की लोक कला की अमूल्य निधि है। छत्तीसगढ़ भाषा। मध्यकाल में छत्तीसगढ़ के अनेक अंचलों में छत्तीसगढ़ी भाषा स्थानीय बोली के रूप में प्रचलित थी। वर्तमान में छत्तीसगढ़ी को राजभाषा का दर्जा प्राप्त है। प्रमुख कला केंद्र। छत्तीसगढ़ी कला के अनेक प्रमुख केंद्र हैं, जैसे रतनपुर, सिरपुर, राजिम, भोरमदेव, मल्हार, बस्तर और जगदलपुर आदि। स्मरणीय बिंदु, छत्तीसगढ़ की जातियाँ। छत्तीसगढ़ राज्य में अनेक जातियों, जनजातियों तथा वर्गों का निवास रहा है, जैसे ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैष्णव, अहीर, गोंड, सतनामी, सुनार, कुर्मी आदि।
प्रमुख व्यवसाय। छत्तीसगढ़ का प्रमुख व्यवसाय कृषि है। यहाँ के लोग अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति स्थानीय लघु उद्योगों एवं कृषि के माध्यम से करते थे। प्रमुख तीर्थ स्थल सिरपुर, आरंग, दंतेवाड़ा, रतनपुर, शिवरी नारायण, राजिम, खल्लारी, डोंगरगढ़ आदि तदयुगीन प्रमुख तीर्थ स्थल थे।
arpaa radio dot com की प्रस्तुति, इतिहास का अभ्यास।